हेलो एवरीवन, तो अगर हम F I S and D I S का डेटा देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे एफ आई एस का डेटा में दोस्तों काफ़ी टाइम से एफ आई एस वाले सेल कर रहे हैं एंड अगर हम डी आई एस का डेटा देखेंगे तो अपने डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन दोस्तों यहाँ पर बाइंग करके रख रहे हैं। तो अपने मार्केट को जो सपोर्ट मिल रहा है वो अपने ही जो इन्वेस्टर हैं दोस्तों डोमेस्टिक वाले, वही लोग सपोर्ट दे रहे हैं, ठीक है। चलिए एनालिसिस कर लेते हैं निफ्टी का कल के दिन के मार्केट का एनालिसिस। तो अगर हम यहाँ पर बात करें दोस्तों निफ्टी की, तो यहाँ पर आप देखेंगे डेली की कैंडल आज एक अच्छी बुलिश की कैंडल बनी है। अगर आप देखें यहाँ पर ये जो अपनी इंडिसाइसिव कैंडल थी इसके नीचे मार्केट गया लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया, तो इसने आज as a good support work किया है। ओके, तो अभी इसको डिलीट कर देंगे और हम यहाँ पर अगर देखें डेली टाइम फ्रेम में R S I, R S I अगर आप देखेंगे तो ठीक है ऊपर की तरफ है, बट अभी इसको ये नहीं कह सकते बुलिश मार्केट यहाँ से हो जाएगा। ओके, एंड अगर ए डी एक्स देखेंगे तो ए डी एक्स में भी कुछ खास मूवमेंटम है नहीं बुलिश की तरफ। चलिए फिफ्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे चलेंगे और देखेंगे कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल सी स्ट्रैटेजी दोस्तों आज आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन मार्क कर लेनी है ये, ओके। और अगर कल मार्केट गैप डाउन ओपन होता है यहाँ पे तो आप इस लेवल तक, मतलब ये जो ट्रेंड लाइन है ऑलमोस्ट अगर हम देखें 19,626 यहाँ तक आप पुट साइड का एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मार्केट टच करेगा दोस्तों, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ भी रिवर्स हो सकता है। ओके, तो आपका जो पहला टारगेट का लेवल रहेगा, अगर आप यहाँ से ट्रेड बनाते हैं रिवर्सल का बुलिश साइड का, ठीक है, तो यहाँ से आपका ट्रेड बनेगा। पहला टारगेट का जो आपका लेवल रहेगा वो रहेगा लगभग ये लेवल जो कि अपना 19,731 है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल रहेगा वो रहेगा आपका 19,798। तो इस तरीके से आपके दो टारगेट बन सकते हैं कॉल साइड के। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो दोस्तों या फिर फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आता है, यहाँ तक का आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और अगर आप और थोड़ा सेफ ट्रेड करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन मार्क कर लीजिए कुछ इस तरीके से। अगर इस ट्रेंड लाइन के नीचे सस्टेन होता है मार्केट रीटेस्ट होने के बाद, एक मिनट, यस, तो अगर इस ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट देखिए गैप डाउन ओपन हो दोस्तों तो भी डायरेक्ट नीचे जा सकता है, और अगर ऊपर की तरफ आता है उसके बाद जो गैप डाउन वाली कैंडल है उसका नीचे ब्रेक डाउन हो जाए उसके बाद ही आप पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं इस लेवल तक। और ध्यान रखें ये ट्रेंड लाइन दोस्तों अपनी क्या है, सपोर्ट का लेवल है, इसके ऊपर अगर निकला तो रिवर्स भी हो सकता है मार्केट। ओके, तो ये हमने डिस्कशन कर लिया यहाँ पर। देखिए अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है दोस्तों वेट करेंगे, यही हमारा सपोर्ट लेवल की तरह वर्क करेगा 19,730 के अराउंड, यहाँ तक मार्केट आ सकता है, डाउन साइड में आने दीजिए। यहाँ से अगर रिवर्सल मिलता है तो हम कॉल साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। टारगेट का लेवल 19,798 एंड इसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल रहेगा वो रहेगा अपना 19,847 और उसके बाद सीधा नेक्स्ट टारगेट का लेवल 19,900। तो इस तरीके से हम कॉल साइड के फर्दर कॉल साइड के ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं गैप अप की कंडीशन में। ओके, तो ये कुछ निफ्टी का एनालिसिस था दोस्तों। अगर हम यहाँ पर आरएसआई देख लें तो आरएसआई देखिए अभी ओवरबॉट तो हुआ नहीं है, लेकिन अभी उस रेंज के आसपास है, फिर भी मार्केट अभी ऊपर की तरफ कंटिन्यू चल सकता है। लेकिन एडीएक्स में दोस्तों अभी देखिए एडीएक्स ऊपर की तरफ स्ट्रेंथ तो दिखा रहा है मार्केट में, लेकिन अभी ओवरऑल बुलिश की तरफ स्ट्रेंथ इतनी खास है नहीं, ठीक है, तो कम क्वांटिटी में ही ट्रेड करें। आगे बढ़ेंगे एंड बात करेंगे इसके ओआई डेटा की।
तो कल आप सभी को पता है एक्सपायरी है निफ्टी की, तो निफ्टी का ओआई डेटा अगर हम यहाँ पर देखेंगे पीसीआर वैल्यू वन है जो कि सपोर्ट कर रहा है बुलिश के मूव को वाइज। एंड अगर हम कॉल साइड का ओआई डेटा देखेंगे तो 19,800 सबसे हाईएस्ट ओआई डेटा। एंड अगर पुट साइड देखें यहाँ पे तो पुट साइड में 19,600। अगर 800 का लेवल देखें हम तो कौन सा है, देखिए 800 का लेवल है ये अपना सेकंड टारगेट का लेवल, ठीक है, 19,800। एंड पुट साइड अगर हम देखें तो 600 का कौन सा लेवल है, देखिए अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो यही लेवल ऑलमोस्ट मार्केट में सपोर्ट दे सकता है, ये जो ट्रेंड लाइन है। तो दोनों ही अपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस काफ़ी अच्छा वर्क कर सकते हैं करके मार्केट में। ओके, आगे बढ़ेंगे एंड बात करेंगे Banknifty की। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे Banknifty में डेली टाइम फ्रेम में हमारा एक सपोर्ट लेवल था 44,400 के नियर अबाउट। गाइस मार्केट इसके नीचे तो गया लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया और यहाँ से वापस रिवर्स हो गया। तो मार्केट के इस सपोर्ट ने काफ़ी अच्छा वर्क कर दिया है। ओके, अगर हम यहाँ पर देख लेंगे आरएसआई, तो देखिए आरएसआई में कुछ इतना खास बुलिश मोमेंटम तो अभी दिखा नहीं रहा है। और एडीएक्स देखें तो दोस्तों नेगेटिव मूव को सपोर्ट कर रहा है जो कि कभी भी बंद हो सकता है। ओके, तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे। ओके एवरीवन, तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में Banknifty में हमें कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे। देखिए यहाँ से ये ट्रेंड लाइन हम मार्क कर सकते हैं, ये देखिए तो मार्केट काफ़ी अच्छा यहाँ पे सपोर्ट का लेवल बना रहा है, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन पे। तो हमें ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करना है, तो बेसिकली गाइस हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक का एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क कर लेंगे, ठीक है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है दोस्तों, ये इसके सारे लेवल्स हैं, आप ये सारे लेवल्स मार्क कर सकते हैं, 50%, 61% और 78%। मार्केट इन तीनों में से किसी भी लेवल तक आके और फिर ऊपर की तरफ रिवर्स हो सकता है। तो अगर मार्केट डाउन साइड जाता है पुट साइड के लिए दोस्तों ये लेवल से आप इन लेवल पे अपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, इन लेवल्स तक आपके टारगेट रहेंगे। ओके, एंड अगर आपको कॉल साइड जाना है दोस्तों तो मार्केट नीचे आके अगर रिवर्स होता है ऊपर की तरफ तो आपको कॉल साइड का ट्रेड कब एग्जीक्यूट करना है, देखिए यहाँ पे आप ये ट्रेंड लाइन मार्क कर लेंगे। ओके, ये कुछ इस तरीके से ट्रेंड लाइन, अगर मार्केट गाइस यहाँ पे नीचे आता है एंड फिर रिवर्स होता है ऊपर की तरफ तो आप डायरेक्ट भी इसका ब्रेकआउट होने के बाद ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। लेकिन अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके ऊपर की तरफ चलता है, ठीक है, सपोज मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन हो गया और सीधा ऊपर की तरफ चलने लगता है, तो आपको ये ट्रेंड लाइन के ऊपर गाइस ऊपर रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन हो तो ही आप कॉल साइड जा सकते हैं। एंड अगर रीटेस्ट हो जाता है तो पहला टारगेट का लेवल 44,894 एंड इसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल आपका 44,997 रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल आपका रहेगा 45,200। तो इस तरीके से दोस्तों आपके तीन टारगेट के लेवल रहेंगे कॉल साइड के। पुट साइड के टारगेट के लेवल भी हमने यहाँ पर डिस्कस कर ही लिए हैं। और अगर किसी तरीके से मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन आ जाता है और अभी जो हमने ये ट्रेंड लाइन मार्क करी है इसके आसपास तक आ जाता है तो दोस्तों ध्यान रखें इसके नीचे भी अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन होगा तभी पुट साइड जाएंगे। पहला टारगेट का लेवल आपका 43,815 तक का रहेगा Banknifty के अंदर। ओके, इसके अलावा अगर हम आरएसआई देख लेंगे तो आरएसआई में कुछ खास है नहीं यहाँ पे, और एडीएक्स भी दोस्तों यहाँ पे अभी कन्वर्ज हो चुका है, तो इसके तो इसके बेस पे भी अभी कोई डिसीजन लिया नहीं जा सकता, मार्केट ऑलमोस्ट साइडवेज रह सकता है अभी का जो एनालिसिस है एडीएक्स का उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। आगे बढ़ेंगे एंड बात करेंगे इसके ओआई डेटा की।
यस एवरीवन, तो Banknifty का पीसीआर वैल्यू 0.81 है, जो कि बुलिश के मूव को सपोर्ट नहीं कर रहा है। एंड अगर हम ओआई डेटा देखें 45,000 कॉल साइड का एंड पुट साइड देखेंगे 44,000, मतलब 1000 पॉइंट की रेंज है। 100% धोखा देने वाला है दोस्तों। 45,000 का अगर हम लेवल देखें यहाँ पे तो देखिए 45,000 का लेवल कौन सा है, ये जो हमने टारगेट का लेवल यहाँ पे डिस्कस किया था 44,992, ये अपना 45,000 के नियर अबाउट का लेवल है। तो ये आपका रेजिस्टेंस का लेवल वर्क कर सकता है। एंड अगर हम देखिए 44,000 का लेवल, तो देखिए 44,000 का लेवल कौन सा है हमारे पास, ये लेवल। ओके, तो यहाँ पर अगर हम मार्क करके देखें, देखिए ये जो लेवल है 44,000 का दोस्तों पहले भी सपोर्ट दे चुका है मार्केट को, तो यहाँ पे 44,000 तक का भी अपना टारगेट रख सकते हैं पुट साइड की तरफ, अगर मार्केट रीटेस्ट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे और फिर नीचे की तरफ आता है तो। ओके, तो इस तरीके से आप पुट साइड के ट्रेड में दोस्तों ट्रैप होने से बच सकते हैं। 44,000 अच्छा सपोर्ट का लेवल बन सकता है। तो दोस्तों ये हमारी बात हो गई Banknifty की। आगे बढ़ेंगे एंड बात करेंगे अब हम finnifty की। यस एवरीवन, तो डेली टाइम फ्रेम में अगर हम finnifty की कैंडल देखेंगे तो यहाँ पे भी मार्केट नीचे की तरफ गया था और ऊपर की तरफ रिवर्स हो गया अभी। ओके, तो, तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे और देखेंगे कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं और क्या हमारी मेन सपोर्ट ट्रेंड लाइन बन रही है। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ से लेके टोटल यहाँ तक अगर हम एक ट्रेंड लाइन लगा दें ये, ओके, तो काफ़ी अच्छा ट्रेंड लाइन वर्क कर रही है। आप देखेंगे गाइस मार्केट नीचे आया इस ट्रेंड लाइन पर और अभी ऊपर की तरफ वापस रिवर्स हो गया है। तो देखिए कॉल साइड जाने के लिए जैसे कि अभी हमने Banknifty में डिस्कस किया, आप यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन मार्क कर सकते हैं। ओके, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ओके, तो यहाँ पे इसकी ट्रेंड लाइन के ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है तो हम फर्दर कॉल साइड जा सकते हैं। टारगेट 19,915 तक का रहेगा एंड इसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल आपका रहेगा दोस्तों यहाँ पर 20,038। तो ये आपके दो टारगेट के लेवल रहेंगे, इनको मार्क कर लीजिए। एक ये लेवल हो गया आपका और एक लेवल हो गया दोस्तों यहाँ पर ये आपका। ओके, तो ये दो टारगेट के लेवल रहेंगे। इसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल अगर हम देखें तो यहाँ पर आएगा 20,120। तो ये कॉल साइड के टारगेट के लेवल रहेंगे। अगर हम पुट साइड की बात करें यहाँ पे तो देखिए बेसिकली पुट साइड के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क करें एंड इस एंड इन फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग दोस्तों 78% तक का टारगेट का लेवल रख के आप पुट साइड के ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये अपना finnifty का एनालिसिस है। अगर हम बात करें यहाँ पर इसके ओ आई डेटा की, ओके, तो पीसीआर वैल्यू अगर हम देखेंगे 0.97 जो कि बुलिश के मूव को सपोर्ट फिलहाल नहीं कर रही है। अगर कॉल साइड का ओआई डेटा देखेंगे 20,500 एंड पुट साइड का ओआई डेटा देखेंगे तो 19,700, मतलब 800 पॉइंट की रेंज है। 20,500 का लेवल अगर हम देखें काफ़ी ऊपर है दोस्तों, काफ़ी ऊपर। ओके, तो अच्छा खासा हमारे पास स्पेस है, हम डेफिनेटली ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएंगे। 19,700 का लेवल तो कल के लिए गाइज यहाँ पर ध्यान रखें, जहाँ जहाँ हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाया ध्यान रखिए 78% या उससे पहले तक मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ रिवर्स हो सकता है अगर पहले कल पुट साइड की तरफ दोस्तों मार्केट आता है। ओके, तो ये ओवरऑल एनालिसिस है अपने मार्केट का। मिलेंगे कल की वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, Vande Mataram. Thank you for watching.